Hello guys my name is Fayaz FD mobiles में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ EDGE SEPARATOR जो कि बहुत ही ज़्यादा मार्केट में पॉपुलर है और हमारे कितने भाई इसे यूज़ भी करते होंगे। तो यूज़ करते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करें कि आपका इसका फीडबैक कैसा है, इसको यूज़ करने का एक्सपीरियंस कैसा है। तो आज मैं आपके लिए UNBOXING लेके आ गया हूँ SUNSHINE का S918F Plus, जो कि SUNSHINE का EDGE SCREEN का SEPARATOR है। और जितने भी इंस्टीट्यूट होते हैं सब में 99% यही SEPARATOR यूज़ होता है। तो उसी वजह से मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर आ गया हूँ। तो चलिए अब इसे फटाफट से UNBOXING करते हैं। तो UNBOXING करके मैंने रखा ही था क्योंकि मुझे चेक करना था कि हमारा प्रोडक्ट जेन्युइन है या नहीं है। तो ये देखिए, सबसे पहले हमको बुकलेट मिल जाती है, जो भी उसका कॉन्फ़िगरेशन है, यहाँ पे यूज़र मैनुअल सब कुछ दिया हुआ है। तो आप इसे आराम से पढ़ के भी इसे चेक कर पाओगे। और उसके अंदर सब ए टू जेड जो फीचर्स है, मैनुअल सब कुछ इस बुकलेट में दिए हुए हैं। चलिए तो एक बार ही हम बुकलेट को भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्टेप बाय स्टेप सब कुछ मक्खी मच्छर में यहाँ पे सब कुछ चाइनीज़ में दिया हुआ है, उसका मैनुअल इंग्लिश में भी दिया हुआ है, तो आप पढ़ सकते हो कौन कौन से ऑप्शन, क्या उसका मैनुअल सेटिंग है, वो सब कुछ दिया हुआ है। तो ये देखिए अच्छी तरीके से ये फॉर्म में पैक्ड आता है, तो जिससे ट्रांसपोर्टेशन में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। आपका बॉक्स तो ख़राब हो जाएगा पर अंदर का जो प्रोडक्ट है वो ख़राब होने के चांसेस कम है। तो ये देखिए सबसे अच्छा वेल पैक में आता है। और यहाँ पे निकलते ही हमारा SEPARATOR का ये देखिए मोल्ट निकल चुका है। फिर बाद में देखिए मैंने एक्स्ट्रा ये रिलाइब का ये आईपी भरने के लिए बॉटल मंगाया था, वो आपको एक्स्ट्रा अलग से लेना पड़ेगा, इसके साथ नहीं आता है, तो वो ज़रा ध्यान दे। तो चलिए अभी SEPARATOR को मैं फटाफट से निकाल देता हूँ। तो पावर कॉर्ड आ गया, ये हमारा SEPARATOR आ गया, छोटे छोटे यहाँ पे देखिए उसके साथ मोल्ट आ गए, जो कि हम आगे की वीडियो में देखेंगे, उसे असेंबल करेंगे। तो चलिए फटाफट से हमारा SEPARATOR निकल चुका है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले एक ये मोल्ट निकल चुका है हमारा LCD फिक्स का। फिर बाद में देखिए ओपनर निकल चुका है, जो कि रिलाइब की ओर से आता है। जो पिछला हमने मॉडल देखा था SUNSHINE का, उसमें भी सेम टू सेम यही मोल्ट दिया हुआ था। फिर बाद में देखिए छोटा सा एलिमेंट है जो कि हमारे डिस्प्ले को उठाने का काम करेगा, मैं आपको आगे के वीडियो में बताऊंगा। फिर यहाँ पे देखिए मैट साइड में यहाँ पे इस तरीके से ये चिपका हुआ है, तो ये हमारा मैट भी आ जाता है। तो बेसिक सा ही मैट है, पर मैट आप नहीं लगाओगे ये SEPARATOR में, फिर भी ये हमारी LCD को आराम से ये निकालने का काम करेगा, क्योंकि इसमें इनबिल्ट ब्लू ग्रिप इसके अंदर दी हुई है, जिससे आप मैट नहीं लगाओगे तो हमारा काम हो जाएगा। फिर बाद में यहाँ पे देखिए मैन्युअली लॉक दिया हुआ है, लॉक सिस्टम है, जिससे आप सिंगल LCD को जब रिपेयर करना चाहो तो ये वाला लॉक जो है यहाँ पे देखिए साइड में खिसका कर इस तरीके से उसको नीचे कर देना है, जो आपको एक्स्ट्रा पोर्शन की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ से आप उसका जो साइज़ है कम ज़्यादा भी कर पाओगे। फिर बाद में देखिए नीचे की ओर में एक स्टैंड दिया हुआ है, जिससे आप खोल के इसे 360 रोटेट कर पाओगे, जिस भी पोजीशन में रखकर आपको काम करना है वो आप इजीली कर पाओगे। ये देखिए ये स्टैंड इस तरीके से यहाँ पे लॉक और अनलॉक दोनों हो जाता है।
तो राइट और लेफ़्ट आप इसको 60 डिग्री तक इसको रोटेट कर पाओगे आराम से। तो आप जिस भी पोजीशन में वर्क करना चाहो वो वर्क कर पाओगे। फिर बाद में ये देखिए एलिमेंट आया है जिसका क्वालिटी बहुत ज़्यादा सही है, ये वाला यहाँ पे इस पोर्शन में बैठ जाएगा। अब इसका मेन रीज़न ये है कि आपकी जो डिस्प्ले कितनों की बड़ी होती है, कितनी छोटी होती है, तो उसको सेट करने के लिए ग्रिपिंग के लिए दिया होता है। फिर बाद में ये देखिए एक्स्ट्रा जो मोल्ड है यहाँ पर, इसको एलन की की मदद से हम चलिए फटाफट से पहले असेंबल कर देते हैं। तो एलन की भी उसके साथ ही आ जाती है और ये वाला मोल्ट यहाँ पे लग जाएगा, जिससे आप रोटेट कर कर आप एलसीडी को आराम से उठा पाओगे। तो चलिए जो डिस्प्ले ओपनर का जो मोल्ट है यहाँ पे ये देखिए दो होल यहाँ पर दिए हुए हैं, उसके अंदर हम असेंबल कर देते हैं। तो जब भी आपका ओपनर का वर्क ख़त्म हो जाए तो आप इसे लॉक अनलॉक कर कर इसको आराम से निकाल पाओगे, और आपको ज़रूरत नहीं है तो आप इजीली इसको ओपनर को हटा देना, ठीक है। फिर बाद में ये देखिए यहाँ पर ये जो एलिमेंट दिया हुआ है वहाँ पे इसको सेंटर में आपको रखना है। अभी तो ये सेंटर में नहीं आ रहा है क्योंकि हमारा लॉक खुला हुआ है, तो जैसे ही मैं फिक्स करूँगा तो ये मिडल पोर्शन में ही हमारा परफेक्टली ये बैठ जाएगा। चलिए तो अब डिटेल में हम जान लेते हैं कि separator का जो आगे का जो ओपनर का है वो कैसा यहाँ पे सब कुछ फीचर्स दिए हुए हैं। तो ये देखिए सिंपल सा लॉक सिस्टम दिया हुआ है जिसकी मदद से आप ओपनर को ओपन कर पाओगे। फिर बाद में यहाँ पे देखिए ये जो एलिमेंट दिया हुआ है ये आपको 0.5 से लेके 22 mm तक आपको ये वर्क करेगा। फिर बाद में ये देखिए यहाँ पे नीचे जो स्टैंड दिया हुआ है जिसे आप खोलोगे तो ये हमारा 360 डिग्री में ये रोटेट होना भी स्टार्ट हो जाएगा। जो भी पोर्शन में आपको सेट करना है वो आप इजीली कर पाओगे। फिर बाद में आगे ये देखिए यहाँ पे जो ये ग्रिप दिया हो इससे आप एलसीडी की ग्रिपिंग वगैरह सही कर पाओगे। और यहाँ पे साइड में से भी आप 60 डिग्री तक टिल्ट इसे कर पाओगे आराम से। और यहाँ पे देखिए वैक्यूम का जो दिया हुआ है वो कितना ज़्यादा सही है। तो ये हमारे separator को फिक्स करने के लिए साइड में एक्स्ट्रा होल भी यहाँ पे दिए हुए हैं हमको, तो वो आप एक जगह पर इसको फिक्स भी रख पाओगे। और ये फुल्ली हमारा मेटल बॉडी है। और हाँ ये देखिए एक्स्ट्रा जो यहाँ पे एडेप्टर दिया हुआ है किस चीज़ का दिया हुआ है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करें क्योंकि मुझे भी नहीं मालूम है। तो चलिए फटाफट से इसका देखिए पावर कॉर्ड को हम निकाल कर असेंबल कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ये देख लीजिए कि बैक साइड में 100% ओरिजिनल क्यूसी पास का साइन भी दिया हुआ है, वो भी आप एक बारी ज़रूर चेक करके देख लेना। तो यहाँ पर देखिए एक टाइमर दिया हुआ है, इसका मैक्सिमम जो टाइमिंग है वो 99 मिनट तक है यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए उससे आगे ये बढ़ रहा नहीं है। तो हम टाइमर सेट कर देते हैं, तीन मिनट का टाइम सेट कर देते हैं। फिर बाद में यहाँ पे इसका जो हम टेम्परेचर की बात करें तो ये मैक्सिमम 120 तक इसका टेम्परेचर जाता है। और ये देखिए हमारा इंस्टेंटली हीट होना स्टार्ट हो गया। और हाँ, इसका वैक्यूम का साइड में रेड वाला जो बटन है वो वैक्यूम का दिया हुआ है, तो आप वैक्यूम जब भी आप यूज़ करना चाहो तो वैक्यूम भी यूज़ कर सकते हो। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक करें, शेयर करें। और हाँ, इसका डिटेल में भी एज का भी आपको निकालने का भी वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। और हाँ, जो भी भाई हमारे इसको ये यूज़ करते हैं उसका पॉजिटिव नेगेटिव फीडबैक जरूर दे और अपने दोस्तों में ये वीडियो को शेयर जरूर करें। और जिसको भी परचेस करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाके आप इजीली परचेस कर पाओगे। Thanks for watching.